मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। मूक को वाचाल कर दे, पंगु पर्वत लांघ जाए। उन परमानंद श्रीहरि का रहस्य कौन जान सकता है। बड़े बड़े ऋषि मुनि महात्मा और सिद्धगण जीवन भर उनका मनन करते रहे, लेकिन पार नहीं पा सके, समझ नहीं सके उनके इस रहस्य को। पूरा जीवन गुजार दिया, संसार के सभी भोगों को छोड़कर अपनी संपूर्ण आयु को केवल उन्हीं के अनुशीलन में लगा दिया। उनकी माधुरी का आस्वादन करते करते कभी थके नहीं, कभी उनका चित्त ऊबा नहीं। उन्हीं श्रीहरि श्री राम की भक्ति में चूर रसिक चक्र चूड़ामणि श्रीमद् गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा था रामचरितमानस में, रामचरित जे सुनत अघाही, रस विशेष जाना तिन नाही। कुछ कुछ परिस्थिति मुझे अपनी भी ऐसी ही लगती है। सबसे पहले मैंने श्री राम की रामायण पंडित राधेश्याम कथावाचक जी द्वारा लिखी हुई है जो, उसका पठन किया, उसको पढ़ा, सुना, सुनाया। उसके बाद श्री रामचरित मानस की ओर पढ़ी, उसको संपूर्ण पढ़ा, सुनाया, बहुत आनंद आया, लेकिन मन नहीं माना। और फिर मैंने उठाया वाल्मीकि रामायण को, लेकिन वाल्मीकि रामायण रूपी माधुरी का आस्वादन करते करते भी मेरा मन भरा नहीं। राम का नाम यूं भी कलिमल की गंगा है, उसमें डूबे रहना, उसमें बहते रहना किसे अच्छा नहीं लगता। और इसी श्रृंखला में अब मैं पढ़ने वाली हूँ आप सबके लिए और अपने लिए भी अध्यात्म रामायण। मेरे साथ साथ बहुत से सुनने वालों को भी ये जिज्ञासा थी, विशेषकर रमेश शर्मा जी को, जिन्होंने कई बार मुझसे कहा कि हम तो केवल अध्यात्म रामायण की ही प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो मुझे लगा कि मुझे अपने श्रोताओं को अधिक प्रतीक्षा नहीं करानी चाहिए। तो आज का दिन मैंने अध्यात्म रामायण के लिए रखा है। प्रति सप्ताह प्रत्येक बुधवार को मैं लेके आऊँगी अध्यात्म रामायण की एक कड़ी आपके लिए।
वास्तव में श्री हरि के दुर्लभ गूढ़ रहस्य को यथावत समझना बड़े बड़े मेधावी आचार्य निष्ठ यतियों के लिए भी कठिन है। धन्य है वे महाभाग जिन्हें इसके आस्वादन का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। और यदि मैं अपनी बात करूँ तो मेरे पास भी इसे समझने के योग्य विद्या, बुद्धि, विवेक शायद नहीं है, लेकिन इस ओर प्रवृत्त होना मेरी उस श्रद्धा के कारण है, मेरी उस जिज्ञासा के कारण है जो मेरी है अपने भारत के साहित्य के प्रति, अपने धर्म ग्रंथों के प्रति, अपने उन्नत सांस्कृतिक इतिहास के प्रति, जिसको जानने की इच्छा मुझमें निरंतर बनी रहती है और मैं ढूंढ ढूंढ कर, खोज खोज कर ऐसा साहित्य पढ़ना चाहती हूँ और आप सबके साथ उसे बांटना भी चाहती हूँ। अब सोचा जाए तो श्रीमद् अध्यात्म रामायण का विषय कोई नया नहीं है, ये कोई नवीन ग्रंथ नहीं है और इसके विषय में कुछ बहुत अधिक कहने की आवश्यकता भी नहीं है। ये वही परम पवित्र कथा है जो साक्षात भगवान शंकर ने आदिशक्ति पार्वती जी को सुनाई है। ये आख्यान ब्रह्मांड पुराण के उत्तरखंड के अंतर्गत माना जाता है। अतः इसके रचयिता महामुनि वेदव्यास जी हैं, बस यही अंतर मात्र है। तो इसमें परम रसायन रामचरित का वर्णन करते करते पद पद पर प्रसंग उठाकर भक्ति, ज्ञान, उपासना, नीति और सदाचार संबंधी अनेक दिव्य उपदेश भी दिए गए हैं। तो विविध विषयों का विवरण रहने पर भी इसमें प्रधानता आध्यात्म तत्व के विवेचन की ही है, इसीलिए इसे आध्यात्म रामायण कहा जाता है। लेकिन उपदेश भाग के अलावा कथा भाग का भी कुछ कम महत्व नहीं है इसमें। भगवान श्री राम मूर्तिमान आध्यात्म तत्व हैं, उनके परम पावन चरित्र की महिमा का तो कहाँ कहाँ तक वर्णन किया जाए। इसके बाद जो भी श्री रामचरित पर ग्रंथ लिखे गए हैं, चाहे वो रामचरित मानस हो या कोई अन्य संस्करण रामायण का, उन सब के कथानक के आधार में भी यह ग्रंथ अवश्य मिलता है। तो श्री रामचरित मानस की कथा अध्यात्म रामायण से बहुत अधिक मिलती जुलती है। उससे प्रतीत होता है कि गोस्वामी तुलसीदास जी की भी अध्यात्म रामायण ही प्रेरणा थी। तो हम भी आज से श्री गणेश करते हैं, जिन लीलामय श्री राम के जीवन से प्रेरित होकर यह लीला घटी है, यह कथा वाचन आदरपूर्वक उन्हीं को समर्पित करती हूँ। मेरे इस पाठन के बीच यदि कोई भूल हो जाए, यदि कोई चूक हो जाए, कोई गलती हो जाए, तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी रहूँगी और आपके सुझाव, आपके विचार आमंत्रित हैं।
मैं बहुत बहुत आभारी हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका करना चाहती हूँ जो निरंतर मेरा उत्साहवर्धन करते रहते हैं, मेरे साहित्य प्रेम का सम्मान करते हैं, मेरी प्रस्तुतियों को सुनते हैं, पसंद करते हैं। तो बस यूं ही अपना प्रेम बनाए रखिए और सुनते रहिए भारतवाणी। शीघ्र लौटूंगी अध्यात्म रामायण के मूल पाठ के साथ। तो आज के इस परिचय के बाद शीघ्र लौटूंगी अध्यात्म रामायण के मूल पाठ के साथ अगले बुधवार। जय श्री सीताराम।